नमस्कार, स्वागत है आपका Vindhya Times में। हाजिर हुए हैं दोपहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर। बात कर लेते हैं पहली बड़ी खबर की। इंदौर में पुलिस कर्मियों पर बदमाशों ने चाकू से हमला कर जान से मारने का प्रयास किया। इस सनसनीखेज मामले में पुलिस के दो जवानों को घायल अवस्था में अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। वहीं पुलिस मामले में अपराधियों की धरपकड़ कर रही है। परदेसीपुरा थाना प्रभारी ने बताया कि इंदौर के परदेसीपुरा थाना क्षेत्र में चेकिंग कर रहे पुलिसकर्मी पर बदमाशों ने चाकू से हमला कर दिया। थाना प्रभारी ने बताया कि घायल पुलिसकर्मी का नाम रोशन यादव है। वाहनों की चेकिंग के दौरान रोशन ने एक गाड़ी को रोका, तभी उस पर सवार दोनों बदमाशों ने रोशन पर चाकू से हमला कर दिया। रोशन के साथ मौजूद पुलिसकर्मी भोला यादव ने तुरंत रोशन को पास के शेल्बी अस्पताल में भर्ती करवाया। घटना के बाद वरिष्ठ अधिकारी मौके पर पहुंचे और बदमाशों को पकड़ने के लिए तुरंत नाकेबंदी की। अफसरों ने हमला करने वाले बदमाशों की जानकारी निकाली है। बदमाशों के नाम अमन, हर्ष, ऋतिक और गंज सिहोर है। यही नहीं, पुलिस के मामले में एक बाइक को भी जब्त किया है। आपको बता दें कि इंदौर में इस समय 29 देशों के दर्जनों मेहमान आए हुए हैं। वहीं इस घटना के बाद इंदौर जिला प्रशासन के होश फाख्ता हो गए हैं कि आखिर ये घटना कहीं कोई नकारात्मक छवि न बना दे। जी ट्वेंटी के चलते इंदौर शहर में वैसे भी चाकू चौबंदा सुरक्षा व्यवस्था लगाई गई है। इतना सुरक्षा होने के बावजूद आयोजन स्थल से चंद किलोमीटर की दूरी पर यह घटना हुई, जो साबित कर रही है कि अब बदमाशों में पुलिस का खौफ बिल्कुल नहीं बचा है। वहीं बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी खबर की। जिले में भारी बारिश को देखते हुए कलेक्टर रविंद्र कुमार चौधरी ने धारा 144 के तहत नदी, तालाब और जलप्रपात के आसपास के क्षेत्रों में जाने पर रोक लगाने का आदेश दिया है। यह मामला शिवपुरी का है। इस आदेश के तहत नदी, तालाब, नहर, बांध, जलाशय, जलप्रपात आदि जलभराव वाले क्षेत्रों के आसपास लोगों का आना जाना पूरा तरह से बंद कर दिया गया है। गौरतलब है कि पूर्व में शिवपुरी में जलप्रपात, नदी, तालाबों के किनारे दुर्घटनाएं हो चुकी हैं। इसको देखते हुए जिला प्रशासन की ओर से यह आदेश जारी किया गया है। जिले के समस्त जलीय स्थलों पर किसी भी दशा में कोई अप्रिय घटना घटित न हो, किसी भी प्रकार से लोगों की कोई हानि न हो, इन सबसे बचने के लिए कलेक्टर रविंद्र कुमार चौधरी ने जिले के सभी जलीय स्थलों पर लोगों के जाने पर रोक लगाने का आदेश जारी किया है। शिवपुरी जिले में पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण सामान्य से अधिक बारिश दर्ज होने से सभी नदी, नहर, बांध, तालाब, जलाशय, जलप्रपात व अन्य जलभराव वाले स्थानों पर जल स्तर में लगातार वृद्धि हो रही है। आगामी दिनों में और भी बारिश की संभावना है। जिले में बीते कुछ वर्षों में कई स्थानों पर बाढ़ आ चुकी है, इसलिए प्रशासन ने इन सब संभावनाओं को देखते हुए इस तरह के आदेश जारी किए हैं।